हे गाईज वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल एफ़र्टलेस एकनामिक्स सो आज अपन देखेंगे एन्वार्मिन्ट एस लग्जरी और नेसिसिटी तो एन्वार्मिन्ट लग्जरी है या फिर नेसिसिटी है यह डिपांड करता है पीपल टू पीपल पे जो गरीब लोग होते हैं उनके लिए एन्वार्मिन्ट जो होता है वो नेसिसिटी होता है क्योंकि उनके लिए जो एन्वार्मिन्ट होता है वो ओनली सोर्स अफ लाइवलिध होता है अगर हम ब्रिस पीपल के बात करें, तो उनके लिए environment जो होता है, वह luxury होता है, क्योंकि उनकी जो daily needs है, उसके लिए एक environment only source नहीं होता है, उनके लिए other sources भी होते हैं, तो इसलिए वो environment को as a luxury treat करते हैं, अब इसी चीज को में कीछ उसे आपको और बी चल्द कलीयर होगा, क्यो उन्होंने लकडी घास पूस इससे अपनी जोपडी बना रखी वेरेस ये एक रिच पीपल की वॉच है ठीके ना एक रिच मैन की वॉच है जिसने क्या कर रखा है सेम लकडी को उसने अपनी वॉच की डायल के लिए यूज कर रखा मतलब वो जो है अन्वामिंट को आज लग स्वाइब केलए सब्सक्राइब वो इनकसी विचलाइब को हैं मतलब जितने इंकम बढ़ेगी उतना ही एन्वामिंट कौली का दिग्रेडेशन जो है वो जादा अब इस चीज़ को में एक डाइग्राम के थूँ समझते हैं, तो यह है हमारा डाइग्राम, और इसमें य-axis चो है, वो रिप्रेजिन करी है, इनकम को, और एक्स चो है, वो एनवामिन्ट क्वालिटी को रिप्रेजिन करी है, बट इन टर्म्स अफ डिग्रेडेशन, और यह ह इसका है, एनवामिन्ट का, supply curve of environment, ओके, तो जैसा कि आप इस डाइग्राम में देख सकते हो, जब हमारी इतनी इंकम थी, तो एनवामिन्ट की क्वालिटी जो है, इतनी डिग्रेड हो रही थी, बट जैसी हमारी सपोस करो, हमारी इंकम जो है, इंक्रीज हो गई, यह हमारी जो environment quality है, in terms of degradation, मतलब environment quality का degradation भी बढ़ गया, पहले इतना था, अब इतना हो गया, ठीक है, तो इसका मतलब यह है, कि जैसे जैसे इंकम बढ़ेगी, हमारी जो environment quality है, उसका degradation भी इंक्रीज होगा, okay, so this was all about environment as a luxury or necessity, I'll be uploading my next video very soon, till then, take care, bye-bye, do like share my video and subscribe to my youtube channel for more videos like this and don't forget to hit the bell icon